क्वेश्चन है आपका प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर आपका लगा हुआ है के स्थान पर ये लुप्त पद संख्या और वर्णमाला ज्ञात कीजिए। इसके लिए आपको यहाँ पर चार ऑप्शन भी गिवन है, तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हमें वन बाई वन इन सबको कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले आपका छः लिखा हुआ है, छः के आगे उन्नीस लिखा हुआ है, उन्नीस से आगे आपका क्वेश्चन चिन्ह है, क्वेश्चन चिन्ह से एक सौ पिचहत्तर है, एक सौ पिचहत्तर के आगे आपका पाँच सौ छब्बीस है। तो यहाँ पर जो ग्रुप बने हुए हैं, तीन तीन संख्याओं के जो सेट बने हुए हैं, उनकी हमने पहले पहले नंबर को हमने कंपेयर किया। तो सबसे पहले हमने देखा छः से हमें उन्नीस पर जाना है, तो छः को हम क्या करें, अगर छः को हमें तीन से गुणा कर दें और इसमें छः तिया अठारह आपका हो जाएगा। अगर इसमें एक जोड़ दिया जाए तो आप किस पर पहुंच जाओगे, उन्नीस पर पहुंच जाओगे। इसी प्रकार से हमने एक सौ पिचहत्तर से पाँच सौ छब्बीस पर जाना है, तो एक सौ पिचहत्तर को हमें तीन से गुणा करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह हासिल एक, सात तिया इक्कीस और एक बाईस हासिल दो, पाँच तीन एकम तीन, तीन और दो पाँच हो जाएगा, एक इसमें जोड़ोगे तो संख्या आपकी पाँच सौ छब्बीस बन जाएगी। मतलब संख्या को तीन से गुणा करके अगर उसमें एक जोड़ दें तो आपको नेक्स्ट संख्या प्राप्त हो जाती है। सिमिलर कंडीशन हम लगाएंगे, उन्नीस को हम कितने से गुणा करेंगे, उन्नीस को हम यहाँ पर तीन से गुणा करेंगे तो उन्नीस से दूना अड़तीस, उन्नीस तिया सत्तावन, तो सत्तावन में हमें कितना जोड़ना है, एक जोड़ना है, तो संख्या आपकी पहली संख्या कितनी आ गई, अट्ठावन आ गई, जो कि ऑप्शन नंबर थ्री और फोर में आपको गिवन है। मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट गलत हो गया और सेकंड भी आपका गलत हो गया। अब आपको ओनली चेक करना है ऑप्शन नंबर थ्री और फोर्थ को हमें चेक करना है, जिसमें हमने देखा जो सेकंड जो नंबर है उसमें दोनों में सेम लिखा हुआ है, उनसठ और उनसठ लिखा हुआ है। तो सेकंड नंबर को हम फाइंड आउट ना करके हमें डायरेक्टली थर्ड नंबर को फाइंड आउट करेंगे कि यहाँ पर जी आएगा या एच आएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं बी लिखा हुआ है, उसके आगे डी लिखा हुआ है, उसके आगे क्वेश्चन चिन्ह है, उसके आगे के लिखा हुआ है और सबसे लास्ट में पी लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हाँ अगर बात करें बी से हमें डी पर जाना है तो बी के बाद में सी आता है, सी के बाद में डी आता है। तो बी से हम कितने स्थान चले, दो स्थान चले।
इसी प्रकार से आगे हम देखते हैं हमें के से पी पर जाना है। तो के के बाद क्या आता है? L M N O P, मतलब कितने स्थान चले? पांच स्थान यहाँ पर आप चले। तो शुरू में आप दो स्थान चले, लास्ट में आप पांच स्थान चले, तो बीच में आपको कितने स्थान चलना पड़ेगा? बीच में आपको तीन स्थान और चार स्थान चलना पड़ेगा। तो इस प्रकार से दो तीन चार पाँच इस सीरीज के क्रम में आपको चलना पड़ेगा। तो डी से तीन स्थान चलोगे तो डी के बाद में क्या आता है? ई एफ जी। क्या आता है? ई एफ जी आता है। तो लुप्त स्थान पर क्या आ जाएगा आपका? जी आ जाएगा। और जी से एक चार स्थान चलोगे तो जी के बाद में एच आई जे के, के आपका चौथे स्थान पर आ जाएगा। मतलब तीसरे स्थान पर आपका क्या आएगा? जी आएगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर हमारा करेक्ट आ जाएगा। पहले सबसे पहले अट्ठावन आएगा, तो उसके आगे उनसठ आएगा और सबसे लास्ट में आपका जी आएगा। तो ये आपका ग्रुप बन जाएगा संख्याओं का और ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा यहाँ पर आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, तीस छात्रों की एक कतार में अंजू का क्रम प्रारंभ से तेरहवा है तो बताइए अंत से उसका क्रम में क्या होगा। तो प्रारंभ से कौन सा स्थान है? तेरहवें स्थान पर आपके अंजू बैठी है और नीचे से कौन से स्थान पर वो बैठी है ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो कुल कितनी छात्राएं हैं कतार में? तो कुल मिलाकर तीस छात्राएं हैं। मतलब ऊपर से नीचे तक जो छात्रों की संख्या छात्राओं की संख्या है वो आपकी तीस है और ऊपर से अंजू आपके तेरहवें स्थान पर बैठी है। तो तीस माइनस तेरह प्लस एक, क्योंकि अंजू का जो नीचे से स्थान है और जो ऊपर से स्थान है वो तो केवल एक ही स्थान होगा, तो यहाँ पर दो स्थान हो जाएंगे अगर हम ऊपर वाले को घटा देंगे। तो इस कारण से हम यहाँ पर एक जोड़ेंगे। तो तीस में से तेरह अगर आप घटाते हो तो आपके पास कितना बचेगा? सत्रह बचेगा और उसमें एक जोड़ दोगे तो नीचे से कौन सा स्थान हो जाएगा? नीचे से आपका अठारहवां स्थान हो जाएगा। मतलब अंजू नीचे से अठारहवें स्थान पर बैठी है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चयन करना है। इसके लिए चार ऑप्शन है, ए बी सी डी आपको गिवन है। तो ए में सात लिखा हुआ है, बी में आपका पंद्रह लिखा हुआ है, सी में आपका इकतीस लिखा हुआ है और डी में आपका सत्तावन लिखा हुआ है। तो इन्हें हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम संख्या देखते हैं, सात लिखी हुई है तो सात को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन माइनस एक लिख सकते हैं। मतलब दो की पावर तीन कितनी हो जाएगी, आठ माइनस एक कितना होता है आपका सात होता है। इसी प्रकार से पंद्रह को हम क्या लिख सकते हैं, तो पंद्रह को हमें दो की पावर चार माइनस एक लिख सकते हैं। तो दो की पावर चार क्या होती है, सोलह माइनस एक आपका कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। इसी प्रकार से इकतीस को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर पाँच माइनस एक लिखेंगे तो आपका बत्तीस माइनस एक कितना हो जाएगा, इकतीस हो जाएगा। इसी प्रकार से आगे हम बात करें तो सत्तावन लिखा हुआ है तो दो की पावर हम छः करेंगे माइनस एक करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, बत्तीस दूना चौंसठ हो जाएगा, चौंसठ माइनस एक यहाँ पर तिरसठ आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर सत्तावन लिखा हुआ है जो कि किसी भी कंडीशन में दो की पावर और उसके माइनस में एक करने के बराबर नहीं होता है, जबकि संख्या सात, पंद्रह और इकतीस दो की पावर करके उसमें से एक घटाने पर प्राप्त हुई है, जबकि डी में ऐसा नहीं है, तो डी हमारा बेमेल विकल्प हो जाएगा।
नंबर सीरीज का आपका क्वेश्चन गिवन है चार सौ बासठ, चार सौ बीस, तीन सौ अस्सी क्वेश्चन मार्क, उसके बाद में तीन सौ छः। तो क्वेश्चन मार्क का आपको मान फाइंड आउट करना है A B C D option में से। तो कैसे मान फाइंड आउट करेंगे, ये आप सीरीज देख पा रहे हो, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। तो ऐसी सीरीज में हमेशा संख्याओं को आपस में घटा के देखते हैं। तो चार सौ बासठ में से आप चार सौ बीस को घटाओगे तो आपका फोर्टी टू आएगा। इसी प्रकार से अगर आप चार सौ बीस में से तीन सौ अस्सी को घटाओगे तो आपका चालीस आ जाएगा। मतलब बयालीस पर अगर चालीस पर अगर आप जाओगे तो माइनस टू यहाँ पे होगा, तो आगे वाली संख्या में हम कितना घटाएंगे, अड़तीस हम घटाएंगे, तो हमारी कंडीशन आगे फुलफिल होगी। तो तीन सौ अस्सी में से अगर आप अड़तीस घटा देते हो तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, तीन सौ बयालीस आ जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह है। उसके बाद में आप कितना घटाओगे, छत्तीस घटाओगे, तो जैसे ही आप बयालीस में से छत्तीस घटाओगे तो आप तीन सौ छः पर पहुंच जाओगे। तो क्या किया हमने, सबसे पहले चार सौ साठ में से चार सौ बीस को घटाया तो हमारा बयालीस आ गया। इसी प्रकार से चार सौ बीस में से तीन सौ अस्सी को घटाया तो चालीस आ गया। तीन सौ अस्सी में से
अड़तीस को हमने घटाया तो हम कितने पर आ गए? तीन सौ बयालीस पे आ गए। और तीन सौ बयालीस पे से हमने छत्तीस को घटाया तो हम तीन सौ छः पर आ गए। तो क्वेश्चन मार्क की जगह हमारा सी आंसर हो जाएगा तीन सौ बयालीस।